आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ chocolategulabjamun की रेसिपी, जिसे मैंने bread से बनाया है। इसे आसानी से कोई भी बना सकता है क्योंकि मैंने इसमें ना ही खोआ का यूज़ किया है और ना ही इसे गिट से बनाया है। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। Breadgulabjamun बनाने के लिए यहाँ मैंने 10 bread के स्लाइस लिए हैं। इसके साइड्स को हमें रिमूव कर लेना है। इसके साइड्स को आप फेंके नहीं, इसे ग्राइंड करके bread क्रम्स बना लें। अब सारी bread स्लाइसेस को ग्राइंड करके पाउडर बना लें। इसका हमें डो बनाना है तो इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लें। यहाँ मैंने हाफ कप दूध लिया है, इसे थोड़ा थोड़ा डालकर एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके दूध डालें और मिक्स करते जाएं। डो हमारा तैयार है। अब हमें चाशनी बनाना है, जिसके लिए मैंने 1 कप चीनी लिया है और उसमें आधा कप पानी डाला है। अब इसमें 2 से 3 इलायची और थोड़ा सा केसर डालेंगे। अब इसे हाई फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक चीनी मेल्ट ना हो जाए। जब चीनी मेल्ट हो जाए तो फ्लेम लो कर ले। 2 से 3 मिनट बाद आप देखेंगे कि चाशनी थोड़ा चिपचिपा हो गया है और एक तार जैसा बन रहा है। अब फ्लेम ऑफ कर दें। अब चॉकलेट फिल करने के लिए यहाँ मैंने होममेड चॉकलेट का यूज़ किया है, जिसकी रेसिपी मैं जल्द ही शेयर करने वाली हूँ। ऐसी चॉकलेट मार्केट में भी मिलती है या फिर आप डेयरी मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। अब bread का जो हमने डो बनाया था उसका एक छोटा पोर्शन ले और उसे राउंड करके बीच में चॉकलेट फिल करने के लिए स्पेस बना ले। इस तरह बीच में स्पेस बनाएं और एक एक चॉकलेट डालते जाएं। अब इसे ऊपर से क्लोज करके राउंड शेप दे दें।
चॉकलेट को सभी साइड से अच्छे से कवर कर ले, वरना फ्राई करते टाइम चॉकलेट बाहर निकल आएगा। बाकी बचे हुए डो को मैंने प्लेन छोड़ दिया है, आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी फिल कर सकते हैं। अब इसे फ्राई करने के लिए रिफाइंड ऑयल में 2 टेबलस्पून घी डालेंगे, इससे फ्लेवर अच्छा आएगा। अब गोल्डन ब्राउन होने तक सभी को फ्राई कर ले। जब कलर ऐसा हो जाए तो इसे निकाल दे। अगर चाशनी ठंडा हो गया हो तो उसे एक बार गर्म कर ले और सारे gulabjamun को उसमें डालकर 15 मिनट के लिए छोड़ दे। इसे चाशनी अंदर चला जाएगा। Gulabjamun Shots बनाने के लिए मेल्टेड चॉकलेट को छोटे छोटे ग्लासेस में डाल देंगे। अब इसके ऊपर gulabjamun रख दे। Chocolate gulab jamun shot serve करने के लिए रेडी है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। Thanks for watching.